बलोदा बजार की बलारोड पर संचालिस सरकारी राशन के दुकान से 20 कवंटल चावल महिला समू के दवारा गवन करने का मामला सामने आया है कसडोल SDM को बलोर रोड के नागरिकों ने सूचना दी की रात में उचित मुल्य की दुकान से एक गाड़ी में चावल को भर कर किसी दूसरी जगा ले जाया गया है जिसकी सूचना पर कसडोल SDM के साथ राज्यवस अमला मौके पर पहुंचा और दुकान का जाच शुरू किया जिसमें राशन दुकान से चावल का 20 कवंटल स्टॉक कम पाया गया है जिसके बाद कसडोल SDM की और से मामले की जाच की जा रही है जी मैं कल साम पाँच बेजे चला गया था उसके बाद से मेरे को कुछ पता नहीं है सुबह में आया ना तो SDM सर और हमारे नगर के अध्यक्ष जी आये थे उनका कहना है कि रात को यहां पर बारा बजे एक गाड़ी ख़रा था उसमें समान लोडिंग हो रहा था बोर रहे थे मतला चोरी हुआ करके उनके बगल से चिला रहे थे कितना मातरा में चोरी के आरफ लगा रहे हैं वहीं लग बग 30 से 35 बोरी बुर रहे हैं तो आप जब साम को दुकान बंद किये तो उसमें कितना इस्टाउक था पी जनकारी में है नहीं मैंना जल्दी बाजी में भूल गया था मगर मेरा एक जो तॉलता है चामल को वो देख को दे देता हूं और मैं यहां चला जाता हूं तो आज आप सुबह पहुंचे तो क्या लगा कि मौस्ताइक में था यहां चामल काम है एक हफ्ता पहले जांच किये थे तो यहां पर 20 कि उन्टल जादा माल मिला था उसकी जबती करके हम लोग सुपूर्दगी में दिये थे तो जो एक्सेस माल था वहां पर रहना था तो कल जब दुबारा सिकायत हुथी हम लोगो आज सुबह सिकायत हुई तो हम लोग सुबह आगे फिर जांच के तो जो 20 कि उन्टल एक्सेस मिला था ओ मात्रा हमको अभी नहीं मिले बाद यहां जो संचालित कर रही है उन्हीं को पर आरोफ है चोरी का क्या कुछ अभी जास में आए सामने आया है नहीं चोरी नहीं कह सकते है उसको एक्ट्वल में 20 कि उन्टल अब कहां भेजे हैं लोग एक्सेस या किसके पास चावी रहता है यह सब देखना पड़ा है कि जो देर रात निकला है कही ने कहीं गलत था हो भारत नाइन के लिए बलोदा बजार से हेमन वगेल की रिपोर्ट